नमस्कार, VKB NEWS की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे ने लंबे समय बाद फिर एक भ्रष्टाचार के मुद्दे को हवा दी है। जी हां, उन्होंने आरोप लगाया कि राज्य में सहकारी चीनी मिलों को कौड़ियों के मोल बेचकर 25,000 करोड़ रुपए का घोटाला किया गया है। तो सेलसुरा के पास बीती रात करीब साढ़े ग्यारह बजे एक पुल से कार गिरने से तिरोरा से भाजपा विधायक विजय रहांगडाले के बेटे आविष्कार रहांगडाले समेत सात मेडिकल छात्रों की मौत हो गई। वहीं मुंबई के मलाड में भीड़ ने एक व्यक्ति को चोर होने की आशंका में इतनी पिटाई की कि उसकी मौत हो गई। इसी बीच भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस ने उद्धव ठाकरे पर निशाना साधते हुए कहा कि शिवसेना का हिंदुत्व सिर्फ भाषणों और कागजों में नजर आता है। उधर मुंबई में कोरोना संक्रमित मरीजों पर किए गए एक सर्वे में डराने वाले नतीजे सामने आए हैं। बृहन्मुंबई नगर निगम के मुताबिक मुंबई में उनबे प्रतिशत कोरोना संक्रमित मरीजों में ओमिक्रॉन की पुष्टि हुई है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे अचानक सामने आए और आरोप लगाया कि राज्य में सहकारी चीनी मिलों को कौड़ियों के मोल बेचकर 25,000 करोड़ रुपए का घोटाला किया गया है। उन्होंने केंद्रीय मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर इस भ्रष्टाचार में लिप्त रहे विभिन्न राजनीतिक दलों के लोगों तथा अधिकारियों के खिलाफ उचित कार्रवाई किए जाने की मांग की है। साथ ही सर्वोच्च न्यायालय के निवृत्त न्यायाधीश की अध्यक्षता में उच्चाधिकार समिति गठित कर तत्काल जांच कराने का भी अनुरोध किया है। हजारे के अनुसार यह जांच आवश्यक है कि अचानक राज्य का सहकारी क्षेत्र कैसे ढह गया। अगर बिना किसी राजनीतिक दबाव और हस्तक्षेप के निष्पक्ष जांच की जाती है तो ये स्पष्ट हो जाएगा कि चुने हुए राजनेता और प्रमुख पदों पर बैठे अधिकारियों ने चीनी मिले सार्वजनिक संपत्तियों को हड़पने के लिए हर नियम तोड़ा है और ये अनजाने में नहीं बल्कि पूर्व नियोजित षड्यंत्र था। इसमें सरकार के लोग, वित्तीय संस्थानों के लोग और चीनी कारखानों के निदेशक मंडल सभी एकमत थे। अपनी जेबें भरने के लिए इन सभी ने सहकारी क्षेत्र को तोड़ा है। हजारे ने यह भी कहा कि सहकारी कारखानों के लेन देन की जांच से पता चलता है कि निजी कंपनियों द्वारा इन्हें औने पौने दामों में खरीदा गया था। यही नहीं, अधिकांश कारखानों को अप्रत्यक्ष रूप से राजनेताओं ने ही खरीद लिया था। बाद में राजनेताओं के प्रभाव वाले बैंकों ने इन कारखानों को दिल खोलकर ऋण दिया, जिससे वे लाभ कमा सके।
मौत किस रास्ते पर किसका इंतजार कर रही है, ये किसे पता। महाराष्ट्र के सेलसुरा के पास बीती रात करीब साढ़े ग्यारह बजे एक पुल से कार गिरने से तिरोरा से भाजपा विधायक विजय रहांगडाले के बेटे आविष्कार रहांगडाले समेत सात मेडिकल छात्रों की मौत हो गई है। वे सभी देवली से वर्धा सावंगी मेडिकल कॉलेज जा रहे थे। बताया जा रहा है कि सेलसुरा शिवार से गुजरते समय पुल के पास अचानक जंगली जानवर आ गया, जिसे बचाने के चक्कर में गाड़ी अनियंत्रित होकर खाई में गिर गई। हादसे में मरने वाले छात्रों में आविष्कार रहांगडाले, नीरज चौहान, नीतीश सिंह, विवेक नंदन, प्रत्युष सिंह, शुभम जाय और पवन शक्ति शामिल है। सभी मृतकों की उम्र 25 से 35 वर्ष के बीच बताई जा रही है। सूचना मिलते ही वर्धा अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी पीयूष जगताप और सावंगी पुलिस निरीक्षक मौके पर पहुंचे। पता चला है कि हादसे में मरने वाले सभी छात्र सावंगी के एक मेडिकल कॉलेज के छात्र थे। इसी बीच मृतकों के शव पोस्टमार्टम के लिए वर्धा सामान्य अस्पताल लाए गए। प्रधानमंत्री मोदी ने महाराष्ट्र के सेलसुरा के पास दुर्घटना में जान गंवाने वालों के परिजनों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। प्रधानमंत्री कार्यालय ने इसकी जानकारी दी है। मायानगरी मुंबई के मलाड में भीड़ ने एक व्यक्ति को चोर होने की आशंका में कथित तौर पर इतना पीटा कि गंभीर चोट के कारण उसकी मौत हो गई। मृतक के परिजनों ने विरोध प्रदर्शन कर घटना में शामिल लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। पुलिस के मुताबिक शाहरुख शेख नामक व्यक्ति को दामूनगर के लोगों ने दस दिन पहले तब पकड़ लिया था जब वह वहां पहले से खड़े अपने ऑटो रिक्शा की देखभाल करने पहुंचा था। इसके बाद स्थानीय लोगों की भीड़ ने उसे ये कहते हुए पीटना शुरू कर दिया कि वो चोर हो सकता है। भीड़ ने पिटाई करने के बाद शेख को पास के एक सुनसान जगह पर फेंक दिया था। कुछ राहगीरों से जानकारी मिलने पर उसे थाने लाया गया और उस पर चोरी का मामला दर्ज किया गया। हालांकि आरोपी व्यक्ति को दो दिन बाद जमानत मिल गई, लेकिन संभवतः पिटाई से आई चोट के कारण इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। मृतक के परिजनों ने पुलिस से मांग की है कि वह सीसीटीवी फुटेज की पड़ताल कर पिटाई करने वालों को पकड़े। शेख के परिजनों ने कहा कि इस घटना में एक राजनीतिक पार्टी के कार्यकर्ता भी शामिल थे, इसलिए स्थानीय नेताओं के दबाव के कारण जांच नहीं हो रही है। समता नगर थाने के वरिष्ठ निरीक्षक आनंदराव हाके ने कहा कि हमने पहले शेख पर चोरी का मामला दर्ज किया और फिर परिजनों की शिकायत पर आठ लोगों के खिलाफ दंगा करने का मामला दर्ज किया है। देवेंद्र फडणवीस ने उद्धव ठाकरे पर निशाना साधते हुए कहा कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में किया जा रहा है, जबकि शिवसेना का हिंदुत्व सिर्फ भाषणों और कागजों में नजर आता है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में सरकार होने के बावजूद औरंगाबाद जिले का नाम बदलकर संभाजीनगर नहीं किया जा सका है, जबकि उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद का नाम बदलकर प्रयागराज कर दिया गया है। याद रहे कि एक दिन पहले ही शिवसेना को घेरते हुए उन्होंने कहा था कि भले ही उद्धव ठाकरे ये कह रहे हो कि बीजेपी के साथ गठबंधन करके उनकी पार्टी सड़ गई हो, लेकिन सच्चाई इसके बिल्कुल विपरीत है। बीजेपी के साथ चुनाव लड़ने पर उनकी शिवसेना नंबर वन पर थी और बीजेपी छोड़ते ही उनकी पार्टी महाराष्ट्र में चौथे नंबर पर आ चुकी है।
उन्होंने ये भी कहा कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में चुनाव में 180 सीटों पर शिवसेना ने यूपी में चुनाव लड़ा था, लेकिन एक सौ उनासी लोगों का डिपॉजिट जब्त हुआ था। 1999 में भी 24 उम्मीदवारों में से 23 लोगों का डिपॉजिट जब्त हुआ था। लिहाजा उद्धव ठाकरे को फिलहाल महाराष्ट्र की सरकार पर ध्यान देना चाहिए। उन्होंने कहा कि शिवसेना के जन्म के पहले उनके उम्मीदवार बीजेपी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ते थे। मुंबई में कोरोना संक्रमित मरीजों पर किए गए एक सर्वे में डराने वाले नतीजे सामने आए हैं। बृहन मुंबई नगर निगम के मुताबिक मुंबई में नवासी प्रतिशत कोरोना संक्रमित मरीजों में ओमिक्रॉन की पुष्टि हुई है। अधिकारियों ने बताया कि 280 नमूनों की जांच में नवासी प्रतिशत में ओमिक्रॉन संक्रमण पाया गया है। वहीं 8 प्रतिशत में डेल्टा डेरिवेटिव व 3 प्रतिशत में डेल्टा वेरिएंट पाया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि सर्वे के लिए तीन सौ तिहत्तर नमूनों की जांच की गई। इसमें 280 सैंपल बीएमसी के क्षेत्र के थे, जिसमें 248 नमूनों में ओमिक्रॉन संक्रमण मिला है। अधिकारियों के मुताबिक 280 संक्रमितों में 34 प्रतिशत यानी छियानवे रोगी 21 से 40 वर्ष के थे, 28 प्रतिशत या उनासी रोगी 41 से 60 वर्ष के, तो वही 22 मरीज 20 वर्ष से कम के थे। वहीं 280 रोगियों में से सिर्फ 7 लोगों ने कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक ली थी। इनमें 6 मरीजों को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा और 2 मरीजों को आईसीयू की आवश्यकता पड़ी। वहीं टीके की दोनों खुराक लेने वाले एक सौ चौहत्तर रोगियों में से नवासी को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। इनमें से 2 मरीजों को ऑक्सीजन सपोर्ट की जरूरत थी, जबकि 15 मरीजों को आईसीयू में भर्ती कराना पड़ा। निन्यानवे मरीजों ने वैक्सीन नहीं ली थी। मुंबई में ओमिक्रॉन के सामुदायिक प्रसार के सबूत मिल चुके हैं।
इन चुनाव से पहले दिग्गज नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री आरपीएन सिंह ने कांग्रेस को जोरदार झटका दिया है। उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। तो राजनीतिक दलों द्वारा मतदाताओं को रिझाने के लिए सहकारी कोष से अतार्किक मुफ्त उपहारों के वादे के खिलाफ दायर याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और निर्वाचन आयोग को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। वहीं पूर्व भारतीय क्रिकेटर और राज्यसभा सांसद गौतम गंभीर कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। राज्यसभा सांसद और पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह भी कोरोना संक्रमित की चपेट में आ गए हैं। उधर पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने सनसनीखेज खुलासा किया है। कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू को मंत्री बनाने के लिए उनके पास पाकिस्तान से संदेश आया था। इसी बीच महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री और कांग्रेस नेता असलम शेख ने मलाड में एक मैदान का नाम टीपू सुल्तान के नाम पर रखने का फैसला किया है। इस फैसले पर बीजेपी प्रवक्ता और विधायक राम कदम ने असलम शेख की खूब खिंचाई की है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
दिग्गज कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री आरपीएन सिंह ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। कांग्रेस छोड़ने का ऐलान उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर किया। कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी को इस्तीफा सौंपते हुए आरपीएन सिंह ने लिखा है कि आज जब पूरा राष्ट्र गणतंत्र दिवस का उत्साह मना रहा है, मैं अपने राजनीतिक जीवन में नया अध्याय आरंभ कर रहा हूँ। जय हिंद। उन्होंने देश, जनता, पार्टी की सेवा का मौका देने के लिए धन्यवाद कहते हुए कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है।
सूत्रों के मुताबिक भाजपा श्री सिंह को पडरौना सीट से टिकट दे सकती है। खास बात यह है कि चुनाव से ऐन पहले भाजपा का साथ छोड़कर समाजवादी खेमे में जाने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य पडरौना सीट से भी प्रत्याशी है। भाजपा अब सिंह को स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ खड़ा कर सकती है। सिंह और उनके परिवार के इलाके में दबदबा है। वे पडरौना राजघराने से ही है। वे यूपीए सरकार में मंत्री भी रहे। कांग्रेस ने उन्हें झारखंड का प्रभारी भी बनाया था। आरपीएन सिंह उन्नीस सौ छियानवे और 2009 के बीच उत्तर प्रदेश के पडरौना निर्वाचन क्षेत्र से सांसद थे। बाद में उन्होंने लोकसभा चुनाव जीता। राजनीतिक दलों द्वारा मतदाताओं को रिझाने के लिए सरकारी कोष से अतार्किक मुफ्त उपहारों के वादे के खिलाफ दायर याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और निर्वाचन आयोग को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। भाजपा नेता एवं वकील अश्विनी कुमार उपाध्याय द्वारा दायर इस याचिका में कहा गया है कि राजनीतिक दलों द्वारा चुनाव के समय उपहार की घोषणा से मतदाताओं को अनुचित रूप से प्रभावित किया जाता है। इससे चुनाव प्रक्रिया की शुद्धता प्रभावित होती है। इस तरह के प्रलोभन ने निष्पक्ष चुनाव की जड़ों को हिलाकर रख दिया है। याचिका में उदाहरण देते हुए कहा गया है कि अगर आम आदमी पार्टी की पंजाब में सत्ता आती है तो उसे राजनीतिक वादों को पूरा करने के लिए प्रति माह बारह हजार करोड़ रुपए की जरूरत है। वहीं शिरोमणि अकाली दल के सत्ता में आने पर प्रति माह पच्चीस हजार करोड़ रुपए और कांग्रेस के सत्ता में आने पर तीस हजार करोड़ रुपए की जरूरत होगी, जबकि जीएसटी संग्रह लेवल चौदह सौ करोड़ रुपए है। याचिका में कहा गया है कि वास्तव में कर्ज चुकाने के बाद पंजाब सरकार वेतन पेंशन भी नहीं दे पा रही है, तो वह उपहार कैसे देगी। साफ है कि सभी दल लोक लुभावन वादों के जरिए दूसरे दलों से आगे निकलने की जुगत में है। जनहित याचिका में ऐसे राजनीतिक दलों का पंजीकरण रद्द व उनके चुनाव चिन्ह जब्त करने की मांग की गई है, जो मतदाताओं को मुफ्त में सुविधाएं देने के वादे कर रहे हैं। पूर्व भारतीय क्रिकेटर और राज्यसभा सांसद गौतम गंभीर कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। उन्होंने सोशल मीडिया पर यह जानकारी दी है। गंभीर कोरोना के हल्के लक्षण थे। जांच में उनकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। कोरोना संक्रमित होने के बाद गंभीर ने अपने ट्विटर हैंडल पर यह जानकारी दी और उन सभी लोगों से कोरोना की जांच कराने को कहा है जो पिछले कुछ दिनों में उनके संपर्क में आए थे। उधर राज्यसभा सांसद और पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह भी कोरोना संक्रमण की चपेट में हैं। उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर पोस्ट शेयर कर इसकी जानकारी दी है। वहीं सोमवार को शहडोल सांसद हिमाद्री सिंह भी कोरोना संक्रमित पाई गई थी। राहत की बात यह है कि देश में जारी कोरोना संकट के बीच आज संक्रमित मरीजों की संख्या में भारी गिरावट देखी गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी मंगलवार के आंकड़े के अनुसार देश में बीते 24 घंटों में दो लाख पचपन हजार आठ सौ चौहत्तर नए मामले सामने आए हैं, जो कि सोमवार की तुलना में पचास हजार एक सौ नब्बे कम है। वहीं बीते 24 घंटे में 614 लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सबसे अधिक चिंता करने वाली बात तो ये है कि देश में अब भी 22 लाख से अधिक लोग संक्रमित हैं। हालांकि इस दौरान दो लाख सड़सठ हजार सात सौ तिरपन लोग स्वस्थ भी हो गए हैं। देश में दैनिक पॉजिटिविटी रेट घटकर अब पंद्रह दशमलव बावन फीसदी हो गई है।
पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने सनसनीखेज खुलासा किया है कि कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू को मंत्री बनाने के लिए उनके पास पाकिस्तान से संदेश आया था। उन्होंने कहा कि वर्ष 2017 में राज्य का मुख्यमंत्री बनने के बाद जब उन्होंने सिद्धू को अपनी कैबिनेट में शामिल किया था, तब वह कुछ काम नहीं करते थे, इसलिए उन्हें पद से हटा दिया गया था। मैंने सिद्धू को पद से हटाया क्योंकि वह इनकम्पिटेंट यूजलेस था। सत्तर दिन में भी उसने एक फाइल पूरी नहीं की थी। पूर्व मुख्यमंत्री ने दावा किया कि इसके बाद भी जब सिद्धू के रवैये में कोई सुधार नहीं हुआ तो उन्हें हटाना पड़ा। उन्होंने कहा कि इसके बाद उन्हें मंत्री बनाने के लिए पाकिस्तान से संदेश आया था। मैंने सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी को ये मैसेज भेजे। इस पर सोनिया का जवाब नहीं आया, लेकिन प्रियंका ने कहा कि बेवकूफ आदमी है जो ऐसे मैसेज करवा रहा है। दूसरी तरफ कांग्रेस ने अमरिंदर सिंह के दावे को शर्मनाक करार देते हुए कहा कि वह चुनाव से पहले असली मुद्दों से ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। पार्टी प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने यह भी सवाल किया है कि अगर पाकिस्तान से कोई सिफारिश आई थी तो उस वक्त अमरिंदर सिंह ने क्या कदम उठाया था। सिद्धू वर्तमान में कांग्रेस की पंजाब इकाई के अध्यक्ष है। सिद्धू ने कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस पर इसका जवाब देंगे। महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री और कांग्रेस नेता असलम शेख ने मलाड में एक मैदान का नाम टीपू सुल्तान के नाम पर रखने का फैसला किया है। इसका उद्घाटन गणतंत्र दिवस के मौके पर मंत्री महोदय करने वाले हैं। हालांकि उद्घाटन के पहले ही यह मैदान विवादों में आ गया है। विपक्ष में बैठी बीजेपी ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया है। बीजेपी प्रवक्ता और विधायक राम कदम ने असलम शेख की खिंचाई करते हुए कहा कि राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हिंदुत्व के मुद्दे पर दूसरों को नसीहत दे रहे थे। अब उनकी ही सरकार में मंत्री मुंबई में टीपू सुल्तान के नाम से एक मैदान का लोकार्पण करने जा रहे हैं। राम कदम ने कहा कि ये वही टीपू सुल्तान है जिसने एक नहीं बल्कि हजारों हिंदुओं का कत्ल किया है, हिंदुओं के मंदिर तोड़े हैं, उन्हें प्रताड़ित किया है। क्या महाराष्ट्र के हिंदुत्ववादी मुख्यमंत्री ऐसे शख्स के सम्मान में उसके नाम पर मैदान का लोकार्पण बर्दाश्त करेंगे, वह भी महाराष्ट्र की भूमि पर? महाराष्ट्र सरकार के इस कदम का विरोध विश्व हिंदू परिषद ने भी किया है। वीएचपी प्रवक्ता श्रीराज नायर ने कहा कि हम असलम शेख के इस कदम का विरोध करते हैं। अगर महाराष्ट्र सरकार इस फैसले पर रोक नहीं लगाती है तो हम इसका कानूनी रूप से विरोध करेंगे। उन्होंने कहा कि देश भर में कई महापुरुष हुए हैं, उनमें से किसी के नाम पर भी इस मैदान का नाम रखा जाना चाहिए।
भारत चीन को इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण क्षेत्र में कड़ी टक्कर देने जा रहा है। जी हां, सरकार ने इसके लिए विजन डॉक्यूमेंट 2.0 पेश किया है। वही रूढ़िवादी मुस्लिम देश पाकिस्तान में न्यायमूर्ति आयशा मलिक ने पाकिस्तानी उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की। तो साउथ अफ्रीका में जय श्री राम का घोष सुनाई दे रहा है। दरअसल साउथ अफ्रीकी स्पिनर केशव महाराज ने इंस्टाग्राम पर लिखा कि हमें अगले टास्क फोर के लिए रिचार्ज करने और तैयारी करने का समय मिल गया है। जय श्री राम। इसी बीच बुर्किना फासो में तख्ता पलट हो गया है। राष्ट्रपति रोच मार्क क्रिश्चियन काबोरे का विद्रोही सैनिकों ने कब्जा में ले लिया है। उधर पाकिस्तान में आतंकी घटनाएं और अधिक बढ़ सकती है। दरअसल अफगानिस्तान में तालिबान सरकार बनने के बाद से पाकिस्तान में तहरीक तालिबान यानी टीटीपी हमलावर होती है।
दुनिया की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
इलेक्ट्रॉनिक्स के निर्माण में भारत, चीन और वियतनाम को कड़ी टक्कर देने के लिए तैयार है। IT और इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्री अश्विनी वैष्णव और जूनियर मिनिस्टर राजीव चंद्रशेखर ने विजन डॉक्यूमेंट 2.0 प्रस्तुत किया है। इसे उनके मंत्रालय ने तैयार किया है और India cellular and electronics association द्वारा प्रेजेंट किया गया है। लक्ष्य अगले चार वर्षों में 300 अरब डॉलर के उत्पादन का है, जिसमें निर्यात के लिए आरक्षित 120 अरब डॉलर शामिल है। इसके अलावा इंसेंटिव्स के लिए उत्पाद बास्केट का विस्तार करना, आधुनिक सुविधाओं के साथ विशेष रूप से तैयार किए गए बड़े औद्योगिक क्षेत्र और उन फैक्ट्रियों के लिए अनुमति भी शामिल है, जिनमें डॉर्मिटरीज, किचन, मेडिकल सेटअप और हाउसिंग कॉम्प्लेक्स के साथ एक लाख से अधिक कर्मचारी हो सकते हैं। वैष्णव के अनुसार सरकार चाहती है कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में न केवल ताइवानी फॉक्सकॉन व विस्ट्रॉन और कोरियाई सैमसंग जैसी वैश्विक कंपनियां हो, बल्कि ऑप्टिमस, डिक्सन और लावा जैसे घरेलू चैंपियन भी शामिल हो। उन्होंने यह भी कहा कि उनका मंत्रालय भूमि, बिजली, सड़कों और अंतर्निहित कनेक्टिविटी जैसे सभी आवश्यक सुविधाओं के साथ विशाल एकीकृत विनिर्माण क्षेत्र के निर्माण के लिए भूमि की पहचान कर रहा है, जो कि चीन और वियतनाम में किए गए आवंटन के अनुरूप है। उद्योग ने इस प्रस्ताव का स्वागत किया है। न्यायमूर्ति आयशा मलिक ने पाकिस्तानी उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की। इस घटना को रूढ़िवादी मुस्लिम देश के न्यायिक इतिहास में मील का पत्थर माना जा रहा है। मुख्य न्यायाधीश गुलजार अहमद ने उच्चतम न्यायालय के सेरेमोनियल हॉल में आयोजित समारोह में 55 वर्षीय न्यायमूर्ति मलिक को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। इस समारोह में शीर्ष अदालत के कई न्यायाधीशों, अटॉर्नी जनरल, वकीलों और विधि एवं न्याय आयोग के अधिकारियों ने हिस्सा लिया। न्यायमूर्ति अहमद ने कहा कि न्यायमूर्ति मलिक उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने में पूर्ण रूप से सक्षम है। उनकी पदोन्नति के लिए कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह का श्रेय पाने का हकदार नहीं है। सूचना मंत्री फवाद चौधरी ने इस ऐतिहासिक उपलब्धि के लिए न्यायमूर्ति मलिक को बधाई दी। साथ ही उम्मीद जताई कि न्यायमूर्ति मलिक मुल्क के न्यायिक इतिहास के बेहद उत्कृष्ट न्यायाधीश साबित होंगी। लाहौर उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की वरिष्ठता सूची में चौथे पायदान पर होने के बावजूद उच्चतम न्यायालय में न्यायमूर्ति मलिक की पदोन्नति का काफी विरोध हुआ था। पाकिस्तान के न्यायिक आयोग ने बीते साल उनका नाम खारिज कर दिया था। हालांकि जनवरी 2022 की शुरुआत में उनका नाम दोबारा विचार के लिए आने पर जेसीपी ने चार के मुकाबले पांच मतों से न्यायमूर्ति मलिक के नामांकन पर मुहर लगा दी थी। साउथ अफ्रीकी दौरे पर भारतीय टीम को मुंह की खानी पड़ी। टेस्ट सीरीज गंवाई, फिर वनडे श्रृंखला भी हार गए। वहीं तीसरे और आखिरी एक दिवसीय में रोमांचक जीत के बाद साउथ अफ्रीका के हौसले बुलंद है। साउथ अफ्रीकी स्पिनर केशव महाराज ने इंस्टाग्राम पर तीन तस्वीरें की है। मैदान पर जीत के जश्न वाली इन फोटोज के कैप्शन में महाराज ने लिखा है कि यह कितनी अच्छी सीरीज रही है। टीम पर इससे ज़्यादा गर्व की बात हो ही नहीं सकती। हमें अगले टास्क के लिए रिचार्ज करने और तैयारी करने का समय मिल गया है। जय श्री राम। बता दें कि पार्ल में खेले गए दूसरे वनडे में महाराज दुनिया के ऐसे पहले स्पिनर बने थे जिन्होंने वनडे क्रिकेट इतिहास में पहली बार विराट कोहली को डक पर आउट किया हो।
तीसरे मैच में भी अर्धशतक जमा चुके कोहली को निपटाकर अपनी टीम की जीत सुनिश्चित की। सात फरवरी 1990 को डरबन में जन्मे Keshav Maharaj left arm spinner है। केशव महाराज के पिता आत्मानंद भी क्रिकेटर थे, जो साउथ अफ्रीका के लिए घरेलू क्रिकेट खेलते थे। दादा भी क्रिकेटर थे। बतौर पेसर अपने करियर की शुरुआत करने वाले केशव महाराज के पूर्वज किसी जमाने में भारत में ही रहा करते थे, जो अठारह में उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर से मजदूरी करने दक्षिण अफ्रीका लाए गए थे। साउथ अफ्रीकी टीम इस वक्त बदलाव के दौर से गुजर रही है, लेकिन खुद केशव महाराज के लिए वनडे सीरीज जबरदस्त रही। बुर्किना फासो में तख्तापलट हो गया है। राष्ट्रपति रोच मार्क क्रिश्चियन काबोरे को विद्रोही सैनिकों ने कब्जे में ले लिया है। दो विद्रोही सैनिकों ने यह जानकारी दी। हालांकि उन्होंने यह नहीं बताया कि काबोरे को कहाँ रखा गया है, लेकिन उन्होंने कहा कि उन्हें सुरक्षित जगह पर रखा गया है। जानकारी के मुताबिक राष्ट्रपति भवन में जबरदस्त संघर्ष चला। इस दौरान एक हेलीकॉप्टर भी ऊपर उड़ रहा था। इस दौरान देश की राजधानी ओगादोगू में लामिजाना सांगोले सैन्य बैरकों पर विद्रोहियों ने कब्जा कर लिया। नागरिकों ने विद्रोह के समर्थन में शहर में प्रवेश किया, लेकिन सुरक्षा बलों ने आंसू गैस के गोले दागे। काबोरे के इस्तीफे के लिए सार्वजनिक प्रदर्शन की अपील के एक दिन बाद यह विद्रोह हुआ। हालांकि विद्रोहियों ने राष्ट्रपति को हिरासत में लेने से इनकार किया है, लेकिन विद्रोहियों ने तख्तापलट को अंजाम दे दिया है। सरकार विरोधी प्रदर्शनकारियों ने काबोरे की पार्टी के एक इमारत में आग भी लगा डाली। इस बीच राष्ट्रपति आवास के पास गोलियां चली। यह सशस्त्र संघर्ष काफी देर तक जारी रहा। उधर रक्षा मंत्री एमी बर्थलेमी सिम्पोर ने सरकारी रेडियो से कहा कि सिर्फ ओगादोगो ही नहीं बल्कि कुछ अन्य शहरों में भी सैन्य बैरक प्रभावित हुए हैं। देश में इस्लामी चरमपंथ से सरकार के निपटने के तौर तरीकों को लेकर हफ्तों से बढ़ते असंतोष के बाद काबोरे के इस्तीफे की अपील करते हुए भारी प्रदर्शन किया गया था। पाकिस्तान के आगामी दिनों में आतंकी घटनाएं और अधिक बढ़ सकती है। हाल के दिनों में बड़ी आतंकी घटनाओं के मद्देनजर स्थानीय मीडिया ने इस संबंध में विशेषज्ञों के हवाले से ये बात कही है। इसे लेकर गृहमंत्री शेख राशिद ने कहा कि सभी एजेंसियों को अलर्ट किया गया है। दरअसल अफगानिस्तान में तालिबान सरकार बनने के बाद से पाकिस्तान में तहरीक तालिबान यानी टीटीपी हमलावर हो उठी है। खुद केंद्रीय मंत्री राशिद के मुताबिक 15 अगस्त 2021 के बाद से आतंकवाद की घटनाओं में करीब 35 फीसदी से इजाफा हुआ है। पाकिस्तान के सुरक्षा विशेषज्ञों के बीच यहाँ तक बहस छिड़ी है कि टीटीपी अलकायदा और ईटीआईएम के बीच कोई गुप्त समझौता हुआ है। इस समझौते की वजह कहीं न कहीं कूटनीतिक विवाद है। इस बीच पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने विपक्षी दलों को चिताया है कि यदि उन्हें पद छोड़ने के लिए मजबूर किया गया तो बहुत बुरा होगा तथा वे वह और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाएंगे। इसके साथ ही खान ने विपक्ष की कोई भी बात मानने से इनकार कर दिया। इमरान खान ने कहा कि यदि मैं सड़कों पर उतर आया तो विपक्षी दलों को छिपने की कोई जगह तक नहीं मिलेगी। गौरतलब है कि पाकिस्तान में इमरान सरकार के खिलाफ इन दिनों विपक्षी तेवर काफी आक्रामक है।
तो आज की इस खास पेशकश बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।